नमस्कार दोस्तों YouTube चैनल Sahitya Adhyayan पर आपका स्वागत है और आज हम पढ़ रहे हैं अपनी कक्षा बारहवीं की एनसीईआरटी एमपी बोर्ड और सीबीएसई की और अन्य राज्यों की पुस्तक जो है आरोह भाग दो, कक्षा बारहवीं की है। और उसमें आज हम पढ़ रहे हैं पाठ पहला। पाठ पहला जो है महाकवि हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा लिखी हुई दो कविताएँ इसमें हैं। तो हम पहली कविता को देख चुके हैं पिछले वीडियो में और और उससे पहले वीडियो में हम जो है पूरे पाठ को जान चुके हैं, पूरे पाठ का मीनिंग देख चुके हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में हम व्याख्याएँ, भावार्थ देख रहे हैं, संदर्भ प्रसंग भावार्थ देख रहे हैं। दूसरी कविता जिसका नाम है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, ठीक है। तो इसका देखिए पहला बंद यानी पहला पैराग्राफ इस तरह है कि हो जाए ना पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं, यह सोच थका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तो देखिए संदर्भ में या फिर प्रसंग दोनों मिला के मैं बताऊं आपको, प्रस्तुत पद्यांश या फिर प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो कक्षा बारहवीं की से ली गई है, जिसके कवि महाकवि हरिवंश राय बच्चन जी हैं और इस कविता का नाम है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, ठीक है। इस तरीके से और क्या लिखेंगे, ये जो गीत है वो निशा निमंत्रण से उद्धृत है। महाकवि हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा रचित गीत निशा निमंत्रण से उद्धृत है, ठीक है। क्या लिखा है कि इन पंक्ति भावार्थ में लिखेंगे, इन पंक्तियों में कवि जीवन यात्रा को पथ कहकर संबोधित कर रहे हैं। जिस प्रकार सूर्योदय के बाद सूर्यास्त निश्चित है, उसी प्रकार जन्म के बाद मृत्यु भी निश्चित है। हर क्षण जीवन ढलता जा रहा है, यानी दिन निकलते जा रहे हैं। इस जीवन यात्रा में यात्री जो है दिन ढलने के पहले अपने गंतव्य तक पहुंचना चाहता है। देखिए लिखा है, हो जाए न पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं, मंजिल दूर नहीं है। यह सोच थका दिन का पंथी, यानी राहगीर पथिक, अपनी जीवन यात्रा का यात्री जल्दी जल्दी चलता है और दिन जल्दी जल्दी ढलता है। देखिए कह रहे हैं कि अपने गंतव्य तक पहुंचना चाहता है, अर्थात सारी सुख सुविधाएं और जिम्मेदारियां पूरी कर लेना चाहता है। ठीक वैसे ही जैसे एक पंछी दिन ढलने से पहले अपने घोंसले
लौट आना चाहता है। देखिए ये बात अगले बंदे में कह दी, अगले पैराग्राफ में कह दी है, बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे, यह ध्यान परों में चिड़ियों के कितनी चंचलता बढ़ता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तो ये भी इसमें भी आप जो है संदर्भ लिख सकते हैं। प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक में संकलित कविता दिन जल्दी जल्दी ढलता है से ली गई हैं। ये पंक्तियाँ हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित गीत निशा निमंत्रण से उद्धृत हैं। इन पंक्तियों में कवि कहना चाहता है कि जब पक्षी दाना चुगने को जाते हैं तब वो अपने बच्चों को घोंसले में ही छोड़ जाते हैं। जब तब बच्चे उनकी प्रतीक्षा करते हैं और वो दिन ढलने से पहले दाना वापस लेकर आ जाएंगे। देखिए लिखा है, बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे, यानी घोंसलों से झांक रहे होंगे। यह ध्यान परों में चिड़ियों के भरता कितनी चंचलता है। इस प्रतीक्षा की कल्पना मात्र से पक्षियों के पंखों में कितनी चंचलता बढ़ जाती है। पक्षियों को अपने बच्चों की चिंता सताती है कि वे घोंसलों से झांक झांक कर उनका इंतज़ार कर रहे होंगे। और इसी प्रकार संसार भी अपनी जिम्मेदारियां जीवन ढलने के पहले पूरी कर लेना चाहता है।
लास्ट और अंतिम पैराग्राफ है इस कविता का, मुझसे मिलने को कौन विकल, मैं हूँ किसके हित चंचल, यह प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर में विह्वलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तो कवि ने बता दिया कि पंथी और पक्षी दो का उदाहरण देके कवि ने बता दिया कि पंथी तो अपने रास्ते में चल रहा है, उसको मंजिल पानी है, ठीक है, और बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि चिड़िया को वापस आना है, इसलिए जो है बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं, कारण ये है। लेकिन कवि कह रहा है कि मेरा इंतज़ार कौन कर रहा है, मुझसे मिलने के लिए कौन विकल है, व्याकुल है, ठीक है, मैं किसके लिए चंचल हो जाऊँ। पक्षियों के पर में तो जो है चंचलता भर जाती है, सक्रियता आ जाती है, एनर्जी आ जाती है, क्योंकि जब वो बच्चों की याद करते हैं, बच्चे इंतज़ार कर रहे होंगे, तो थके हुए पक्षी के पंखों में भी जो है पावर आ जाती है अपने बच्चों के लिए। लेकिन मेरे मन में उमंग कैसे आए, मेरा साथी तो मेरे पास है नहीं। तो संदर्भ तो आप वही लिख सकते हैं, प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्य पुस्तक में संकलित कविता दिन जल्दी जल्दी ढलता है से ली गई हैं। ये पंक्तियाँ हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित गीत निशा निमंत्रण से उद्धृत हैं। इन पंक्तियों में कवि ने अपने हृदय में बसी पीड़ा को व्यक्त किया है। कवि कहता है कि संसार में ऐसा कोई भी तो नहीं है जो उसका
कर रहा हो, जैसे कि चिड़िया के बच्चे चिड़िया का कर रहे हैं, मेरा तो कोई नहीं कर रहा, तो मेरे पंखों में कैसे चंचलता भरेगी, ठीक है। तो वो क्या कह रहा है कि उससे मिलने को कोई तड़प रहा हो, ऐसा कोई नहीं है जिसके लिए वो इन पक्षियों की तरह मेहनत करे या वो जल्दी जल्दी उड़कर जाए, ऐसा कौन है। यह सोच सोच कर कवि का मन विचलित हो उठता है और उसके कदम ढीले पड़ जाते हैं, आँख यानी वो निष्क्रिय हो जाता है, उसके अंदर चंचलता नहीं भर पाती कि कौन है उसका जिसके लिए वो चंचलता लाए। तो इस प्रकार से ये दूसरी कविता जो थी पाठ की, ये भी यहाँ पर पूरी हो जाती है, जिस जो हाँ महाकवि हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा लिखी हुई थी। इस प्रकार से पूरे पाठ के भावार्थ, व्याख्याएं, संदर्भ, प्रसंग कंप्लीट हो जाते हैं। तो आप इनको देख के लिख सकते हैं, ये आपके लिए उपयोगी है, परीक्षा में काम आ सकते हैं, समझने के लिए काम आ सकते हैं। इन वीडियोस को आप अच्छे से देख लीजिए और इसके बाद जो अगला वीडियो मिलेगा आपको वो प्रश्न उत्तर का मिलेगा, ठीक है। इस पाठ के पूरे प्रश्न उत्तर, पूरा अभ्यास आपको सॉल्व मिलेगा, तो उसको भी देखिए, चैनल से जुड़े रहिए। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।